नमस्कार दोस्तों, क्या आप लोग भी PPF में गलत तरीके से इन्वेस्ट कर रहे हैं जैसा कि बहुत से लोग करते हैं? मेरे आसपास के लोग जितने भी PPF में इन्वेस्ट कर रखे हैं ना, उनको इस बारे में पता ही नहीं होता है कि वो इतनी बड़ी गलती अपने PPF के इन्वेस्टमेंट के साथ कर रहे हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि वो गलती क्या है, साथ ही आप लोगों का PPF 15 साल का नहीं 16 साल का इन्वेस्टमेंट होता है कैसे, वो सब कुछ आप लोग इस वीडियो में जानेंगे। मैं हूं रवि दोस्तों और आप सभी के चैनल पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम लोग PPF की बात करते हैं तो Public Provident fund एक 15 साल का इन्वेस्टमेंट है। 15 साल के इन्वेस्टमेंट में जैसे कि आपने आज के दिन में PPF खोल लिया, आज है अगस्त का महीना, ठीक है, अगस्त की कोई भी तारीख आप उठा लीजिए और आपने PPF को खोल लिया। अब आप सोचेंगे कि इस अगस्त को लेकर के मैं 15 साल जोड़ता हूं तब जाकर के मेरा PPF बनेगा, मैच्योर होगा। जी नहीं, आपका PPF जो है वो मैच्योर होगा 31 मार्च को, ठीक है। आपने अभी खोला है तो इस महीने की, अगले साल की जो भी 2022 जाएगी उसके 31 मार्च को आपका वो मैच्योर होगा। और इसलिए ये मैच्योर होगा क्योंकि ये ईयरली इन्वेस्टमेंट बेस्ड है और इसका कंपाउंडिंग जो है वो ईयरली होता है। इसलिए जो भी आप लोग इसमें पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, कभी भी आप लोग PPF को ओपन कर रहे हैं तो आप लोगों की जो ब्याज दरें क्रेडिट होती हैं वो 31 मार्च उस फाइनेंशियल ईयर में होती हैं। जैसे कि ये 2021 चल रहा है तो आप लोगों का जो maturity पीरियड स्टार्ट होगी वो अगले साल से स्टार्ट होगी, ठीक है। आप लोगों का गिना जाएगा अगले फाइनेंशियल ईयर से एक साल स्टार्ट होगा, आज से नहीं स्टार्ट होगा, इस महीने से स्टार्ट नहीं होगा। I think clear हो, नहीं क्लियर हो तो नीचे कमेंट करो, व्हाट्सएप पे मैसेज करो, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों को वहां पे क्लियरेंस दे सकूं। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। पहला, जो आप लोग ज्यादा से ज्यादा पैसे कमा सकते हो वो कैसे, तो आप लोग ये पूरी गणित को समझिए कि PPF एक्चुअल में किस तरह से आप लोगों को ब्याज दरें कमा करके देता है। पहली चीज कि PPF में जो भी आप लोगों को ब्याज दरें मिलती हैं वो हर 3 महीने पे गवर्नमेंट की तरफ से डिसाइड करी जाती हैं। अब गवर्नमेंट हर 3 महीने पे उसको चेंज कर रही है, नहीं कर रही है, वो अनाउंस करती है आप लोगों के सामने कि क्या PPF पे या फिर पोस्ट ऑफिस की अदर स्कीम्स पे ब्याज दरें हैं। दूसरी चीज की आप लोगों को जो भी ब्याज मिलता है वो महीने के बेसिस पे मिलता है। जैसे कि मान लीजिए कि एक साल में 12% का ब्याज आप लोगों को PPF में मिल रहा है, ठीक है, ये पूरा एक एवरेज निकल करके आ गया। तो हर महीने आप लोगों का पैसा मान लीजिए कि एक हजार रुपये डाला है तो 1% वहां पे कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों का ब्याज कैलकुलेशन होता है और इन जो 12 महीनों में आप लोगों का पैसा ब्याज दरों के रूप में कैलकुलेट हुआ है वो जाकर के क्रेडिट होता है आप लोगों के PPF के अकाउंट में 31 मार्च को, ठीक है, 31 मार्च को वो क्रेडिट होता है। फिर इसी तरह से ये श्रृंखला चलती रहती है, चलती रहती है, चलती रहती है और इसी तरह से वो कंपाउंड होता है। यानी कि अगर आप कंपाउंडिंग की बात करते हैं तो आप लोगों का ब्याज क्रेडिट होने के बाद कंपाउंड होता है, जो कि 31 मार्च से काउंट किया जाता है।
तो मैंने आप लोगों को तीन चीजें बताई, एक जगह बता देता हूं जिससे कि आप लोगों को क्लियर हो जाए। एक साल में चार बार PPF की ब्याज दरें चेंज हो सकती हैं। दूसरा कि आप लोगों को यहाँ पे जो ब्याज दरें मिलती हैं वो मंथली बेसिस पे मिलती हैं और जो क्रेडिट होती हैं वो आप लोगों के सालाना बेसिस पे होती हैं और सालाना बेसिस पे कंपाउंड होती हैं। तो ये क्लियर हो गया। अब जो है इसका मास्टर स्ट्रोक है और यहाँ पे आप लोगों को समझना है PPF में आप लोग कैसे ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। देखिए PPF में मिनिमम इन्वेस्टमेंट करने का जो ऑप्शन आप लोगों को मिलता है वो पांच सौ रुपए। अब ये पांच सौ रुपए वाले इन्वेस्टमेंट ऑप्शन को आप लोग समझिए। आप लोग अगर लमसम कर रहे हैं यानी कि एक साल में केवल और केवल एक बार इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो कि आप लोगों को PPF ऑप्शन देता है, तीन महीने का देता है, छह महीने का देता है, तो वो आप लोग अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं। तो अगर आप लोग एक साल में कर रहे हैं तो पांच सौ रुपए वो मिनिमम अमाउंट डालना होगा, ठीक है। वहीं पे अगर आप लोग मंथली कर रहे हैं तो जब भी आप लोग उसमें पैसा डिपॉजिट करें अपने PPF में तो हर महीने आप लोगों को मिनिमम पाँच सौ करना होगा। अगर आप लोग नहीं करते हैं पाँच सौ तो आप लोगों का डिपॉजिट वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। इस बात का ध्यान रखिए। ऐसा नहीं है कि आप लोगों का जो मिनिमम डिपॉजिट करना है साल भर में वो सौ सौ रुपए करके आप पचास पचास रुपए करके डाल दें, ऐसा नहीं होगा। आप लोगों को पाँच सौ रुपए मिनिमम डिपॉजिट उसमें करना ही होगा। दूसरी चीज कि आप लोगों को पांच वाला बड़ा ये सिस्टम सही है कि आप लोगों का जो भी ब्याज दरें कैलकुलेट होती हैं मंथली बेसिस पे वो महीने की पांच तारीख को होती हैं और जो लोग भी इसमें आए होते हैं, पैसा डिपॉजिट किए होते हैं, वही कैलकुलेशन होता है। यानी कि अगर आपने PPF में पांच तारीख के पहले पैसा डाला हुआ है तो आप लोगों को प्रेजेंट मंथ की ब्याज दरें मिलेंगी। अगर आपने उस पांच तारीख को जंप कर दिया है तो वो कैलकुलेशन नहीं होगा और वो अमाउंट जो है वो अगले महीने में चला जाएगा। अब कहेंगे लोग भैया ब्याज तो मिलेगा ही, लेकिन आप ध्यान रखो कि ब्याज तो मिलेगा आपको, लेकिन जो प्रेजेंट कैलकुलेशन है वो आप लोगों को नहीं मिलने वाला है। प्रेजेंट ब्याज दर जो है, मान लीजिए कि इस, इस महीने में आप लोगों को इतना छः परसेंट का ब्याज मिल रहा है, अगले महीने मान लीजिए तिमाही पड़ गया और ब्याज दर जो है वो और कम हो जाए। अब होगा क्या कि आप लोगों की ब्याज दरें जो है वो पूरे अमाउंट पे वो कम कैलकुलेट होंगी, तो इस तरह से आप लोगों का अमाउंट जो है वो कम हो सकता है। तो ध्यान रखिए कि हमेशा PPF में पाँच तारीख से पहले अपना पैसा डिपॉजिट कर दीजिए, चाहे आप किसी भी तरह के ईयरली बेस पे कर रहे हो या फिर मंथली बेस पे कर रहे हो, हाफ ईयरली कर रहे हो या फिर क्वार्टरली कर रहे हो, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को कुछ हेल्पफुल लगी होगी। कोई भी क्वेश्चन आ रहा होगा या फिर कोई भी डिटेल आप लोग लेना चाहते हैं इससे रिलेटेड या किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके मुझे बताइए, मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा आप लोगों की मदद करके और आप लोगों के वीडियोस को भी देने में। बाकी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके इस चैनल को सपोर्ट कीजिए और पाँच लाख से ज़्यादा बड़ी हम लोग फैमिली होने वाले हैं, आप लोग भी उसका हिस्सा बनिए। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।